निर्गमन अध्याय 24 फिर उसने मुसा से कहा तू हारुन नादाब अभी हूँ और इस्राइलियों के सत्तर पुरुणियों समेत यहवा के पास उपर आकर दूर से दंडवत करना और केवल मुसा यहवा के समीप आए परंतु वे समीप न आए और दूसरे लोग उसके संग उपर न आए तब मुसा ने लोगों के पास जाकर यहवा की सब बाते और सब नियम सुना दिये तब सब लोग एक स्वर से बोल उठे कि जितनी बाते यहवा ने कही है उन सब बातों को हम मानेंगे तब मुसा ने यहवा के सब वचन लिख दिये और बिहान को सबेरे उठकर परवत के नीचे एक वेदी और इसरायल के बारहो गोत्रों के अनुसार बारह खंबे भी बनवाए तब उसने कई इसरायली जवानों को भेजा जिन्होंने यहवा के लिए होमबली और बैलों के मेलबली जड़ाये और मुसा ने आधा लोहू तो लेकर कटोरों में रखा और आधा वेदी पर छड़क दिया तब वाचा की पुस्तक को लेकर लोगों को पढ़ सुनाया उसे सुनकर उन्होंने कहा जो कुछ यहवा ने कहा है उस सब को हम करेंगे और उसकी आग्या मानेंगे तब मुसा ने लोहू को लेकर लोगों पर छड़क दिया और उनसे कहा देखो यह उस वाचा का लोहू है जिसे यहवा ने इन सब वचनों पर तुम्हारे साथ बांदी है तब मुसा, हारुन, नादाब, अभिहु और इस्राइलियों के सत्तर पुर्णिये उपर गए और इस्राइल के परमेश्वर का दर्शन किया और उसके चर्णों के तले नील मनी का चबुत रासा कुछ था जो आकाश के तुल्दे ही स्वच्छ था और उसने इस्राइलियों के प्रधानों पर हाथ न बढ़ाया, तब उन्होंने परमिश्वर का दर्शन किया और खाया पिया, तब यहवा ने मूसा से कहा, पहाड पर मेरे पास चड़ और वहा रहा, और मैं तुझे पत्थर की पटिया और अपनी लिखी हुई व्यवस्ता और आज्या दूंगा, कि त उनको सिखाए, तब मूसा यहुशु नाम अपने तहलुए समेत परमिश्वर के परवत पर चड़ गया, और पुरुनियों से वह यह कह गया, कि जब तक हम तुम्हारे पास फिर न आए, तब तक तुम यही हमारी बाट जो होते रहो, और सुनो, हारुन और हूर तुम्हार हो, तो उनी के पास चाए, तब मूसा परवत पर चड़ गया, और बादल ने परवत को चा लिया, तब यहुवा के तेज ने सिनय परवत पर निवास किया, और वह बादल उन पर चह दिन तक चाया रहा, और सात्वे दिन उसने मूसा को बादल के बीच में से पुकारा, और इसरायलियों की दुरुष्टी में यहुवा का तेज परवत की चूटी पर प्रचंड आग सा देख पड़ता था, तब मूसा बादल के बीच में प्रवेश करके परवत पर चड़ गया, और मूसा परवत पर चालिस दिन और चालिस रात रहा,